नमस्कार दोस्तों। तो दोस्तों आज के इस video में हम अपने कंट्री के अंदर जो current farm crisis चल रहा है उसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों हमारी गवर्नमेंट ने अभी 3 कानून पास करे हैं, farm produce trade and commerce promotion and facilitation act 2020, जिसके अनुसार अब आप अपना जो किसान है वो अपना सामान APMC यानी कि एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस मार्केट कमेटी, जिसे हम आम बोलचाल की भाषा में मंडी कहते हैं, मंडी के बाहर भी वो अपना सामान किसी को बेच सकता है। दूसरा जो कानून है दोस्तों इसमें वो है farmers empowerment and protection agreement on price assurance and farm services act 2020। इस कानून के तहत अब कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को लीगल कर दिया जाएगा। और जो तीसरा कानून है वो है regarding essential commodities act amendment 2020। इसमें गवर्नमेंट ने क्या किया है कि अभी जो एसेंशियल कमोडिटीज की लिस्ट होती है उसकी कोई अभी होर्डिंग नहीं कर सकता है, उसकी कोई स्टॉकिंग नहीं कर सकता है, यानी कि उसको बहुत ज़्यादा स्टोर नहीं कर सकता है, क्योंकि अगर कोई किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा स्टॉक कर लेगा तो मार्केट में प्राइस राइज हो जाएगा। लेकिन अब गवर्नमेंट ने इसमें से बहुत सारी चीज़ें लिस्ट में से हटा दी हैं, जैसे कि potato, onion, edible oils, cereals, pulses, ये सब चीज़ें इसमें से हटा दी हैं। तो एक आशंका ये है कि इससे प्राइस इन्फ्लेशन हो सकता है। जो सरकार कह रही है, एक आपको चीज़ समझनी पड़ेगी, minimum support price. Minimum support price वो प्राइस होता है जिसपे जो एक मिनिमम वैल्यू होती है किसी क्रॉप को खरीदने, किसी फसल को खरीदने की, उससे नीचे मंडी में उसे नहीं खरीदा जाएगा। जो सरकार ने मंडी बनाई है उसमें उसे नहीं खरीदा जाएगा उस प्राइस से कम, राइट। तो सरकार ये कह रही है कि सरकार ने minimumsupportprice खत्म नहीं करा है, और किसान ये कह रहे हैं कि गवर्नमेंट की प्लानिंग ये है कि गवर्नमेंट minimumsupportprice को खत्म करना चाहती है और किसानों को मार्केट के ऊपर, मार्केट के हालात पे छोड़ देना चाहती है। जबकि सरकार ये कह रही है, सरकार का कोई ऐसा आइडिया नहीं है कि मंडियों को खत्म किया जाए या minimumsupportprice की व्यवस्था को खत्म किया जाए। तो दोस्तों अब एक सवाल ये भी है कि जो विरोध हो रहा है वो punjab haryana की तरफ ज़्यादा क्यों हो रहा है और देश के बाकी राज्य इसमें इन्वॉल्व क्यों नहीं है। तो सबसे पहला तो ये कि punjab सरकार ने अपने यहाँ पे एक इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया है APMCs का। वहाँ पे सबसे ज़्यादा APMC है, यानी कि मंडियाँ हैं जहाँ पे सामान बेचा जाता है, और वहाँ पे गवर्नमेंट को अच्छा खासा रेवेन्यू भी आता है। haryana को कोई 3600 करोड़ रुपीस का रेवेन्यू APMC से आता है और haryana को ऑलमोस्ट 1600 करोड़ रुपीस का रेवेन्यू APMC से आता है। अब जो नया कानून आया है उसके अकॉर्डिंग जब कोई किसान किसी को बाहर फसल बेचेगा तो गवर्नमेंट उस पर उससे वो कमीशन नहीं ले सकती जो वो APMC से वसूल करती है, राइट। लेकिन किसानों का कहना यह है कि अब सरकार कॉरपोरेट को फसल कॉरपोरेटराइजेशन करना चाहती है फसलों का, जिससे कि क्या होगा कि किसान को एक साल तो कॉरपोरेट अच्छा पैसा देगा, लेकिन उसके बाद जो है किसान को मार्केट के हालात में छोड़ दिया जाएगा। तो किसान ये चाहते हैं कि minimumsupportprice जो APMC के लिए लागू है, वो जो अगर आप कॉरपोरेट की एंट्री कराना चाहते हैं तो कॉरपोरेट पे भी minimumsupportprice लागू किया जाए, राइट। तो बेसिकली इनसिक्योरिटी रिगार्डिंग इसी चीज के रिगार्डिंग है कि किसानों को मार्केट के हाल पे छोड़ दिया जाएगा। तो punjab और haryana के जो फार्मर्स हैं वो उन फार्मर्स में से आते हैं जो minimumsupportprice पे अपनी क्रॉप्स, अपनी फसल सबसे ज्यादा बेचते हैं। जितनी टोटल प्रोक्योरमेंट गवर्नमेंट करती है ऑन minimumsupportprice, जितना गवर्नमेंट माल लेती है ऑन minimumsupportprice, उसका 90% haryana और punjab से आता है। इसीलिए जिसके ऊपर सबसे पहले चोट हो रही है वो विरोध भी सबसे पहले कर रहा है। बाकी जो किसान हैं उनको minimumsupportprice उतना नहीं मिलता है जितना haryana और punjab के किसानों को मिलता है, राइट। तो और जो दूसरी चीज है दोस्तों, वो जो है farmers empowerment and protection agreement on price assurance and farm service act. इस एक्ट के तहत कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को लीगल कर दिया गया है। तो इसमें जो किसान है वो ये कह रहे हैं कि ऐसा नहीं कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग पहले नहीं होती थी या जो मंडी के बाहर सामान है किसान पहले नहीं बेचते, तो वो पहले भी बेचते थे। लेकिन अब क्या गवर्नमेंट उनको क्या लगता है कि गवर्नमेंट ने इससे क्या किया है? उनके अकॉर्डिंग गवर्नमेंट का जो आइडिया है वो ये है कि किसानों को बड़े बड़े कॉरपोरेट के साथ अगर जब वो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करेंगे तो बड़े कॉरपोरेट जो हैं, किसानों को ऐसा लगता है कि किसान उनका एक्सप्लॉयटेशन, किसानों का एक्सप्लॉयटेशन बड़े बड़े फर्म्स करेंगी और वो उनको उनके ऊपर ऐसी लायबिलिटी अनफेवरेबल कॉन्ट्रैक्ट से डाल देंगे जिससे कि उनको नुकसान होगा, क्योंकि किसान उतने They are not technically and legally so sound as big corporate groups are. और इसमें जो एक और प्रॉब्लम है वो ये है कि किसानों को ऐसा लगता है कि गवर्नमेंट ने जो इसमें प्रोविज़न किया है कि इसमें आप कोर्ट नहीं जा सकते, you cannot go to court in case of a dispute with the corporate. इसमें अगर आपको कोई डिस्प्यूट है then you can go to sub divisional magistrate जो आपके मैटर को सुनेगा। तो ये भी इसमें एक पेच है। तो और तीसरा पेच जो है दोस्तों वो असेंशियल कमोडिटीज़ का है, जो मैंने आपको बताया कि अब जब गवर्नमेंट ने इनको निकाल दिया है तो इनकी अगर पहले आप होर्डिंग करते थे बिफोर this amendment तो वो होर्डिंग इलीगल होती थी और फिर उसके ऊपर आपके ऊपर कार्रवाई हो सकती थी, लेकिन अभी उस पर कोई कार्रवाई नहीं हो सकती है और अब कोई भी व्यक्ति स्टॉकिंग कर सकता है because now they are not essential commodity, right. तो मेरे को लगता है कि मैंने सारी यूजफुल इंफॉर्मेशन जो आपको करंट फार्म क्राइसिस के से जुड़ी है वो दे दी है और मुझे लगता है कि आपको समझ भी आ गया होगा बेसिकली प्रॉब्लम कहाँ पे है और जो गवर्नमेंट कर रही है कि वो विरोध नहीं करने दे रही है। इनफैक्ट गवर्नमेंट को ये करना चाहिए कि गवर्नमेंट को किसानों को सुनना चाहिए और किसानों की प्रॉब्लम को एड्रेस कर देना चाहिए, ताकि ये जो प्रॉब्लम इतनी बड़ी प्रॉब्लम है नहीं जितनी बड़ी बना दी गई है, राइट। तो दोस्तों इन सब कंसर्न्स को किसान के एड्रेस करके इस प्रॉब्लम को ख़त्म किया जा सकता है, राइट। मेरे ख्याल से किसानों की जो कंसर्न है वो जेन्युइन है। अगर कॉर्पोरेट फसल खरीदे तो कॉर्पोरेट भी minimumsupportprice पे खरीदे। अगर आप कंपटीशन ही चाहते हैं तो किसान को अच्छा प्राइस कब मिलेगा? जब कोई और minimumsupportprice से ज़्यादा खरीदेगा, राइट। तो minimumsupportprice की बाउंडेशन गवर्नमेंट उस पर लगा दे, किसानों का शोषण ना हो, कोर्ट जाने का रास्ता खोल दिया जाए in case of a dispute, right. और असेंशियल कमोडिटीज़ की जो गवर्नमेंट ने नई लिस्ट बनाई है उसको रिवाइज किया जाए। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।